नमस्कार, मैं doctor Manish Kumar Pathak MVSc animal nutrition आज आपको बरसीम खिलाने के सही तरीके के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दूँगा। जैसा कि हमारे किसान भाई भाइयों को या जो भी हमारे पशुपालक हैं, उनको ये बात पता है कि जैसे ही ठंड का मौसम शुरू होता है, हमारे जो भी दुधारू पशु हैं, उनको बरसीम उपलब्ध हो जाता है चारे के तौर पे। और सबसे बड़ी बात यह होती है कि जो भी हमारा दुधारू पशु है, उसको बरसीम बहुत ज़्यादा पसंद होता है और उसको बड़े चाव से खाते हैं। एक आम तौर पे देखा जाता है कि एक हमारा दुधारू पशु जो 10 से 15 लीटर तक दूध देता है, वो 40 से 50 किलो बरसीम बहुत अच्छे से खा सकता है। लेकिन मेरे पशुपालकों, मैं आज आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप बरसीम अपने दुधारू पशु को खिलाते हैं तो उसके कुछ नियम भी आपको समझ में आना चाहिए। जैसा कि आपने देखा होगा कि जब कभी भी आप अपने दुधारू पशु को बरसीम खिलाते हैं तो कुछ दिनों के बाद जो आपका दूध होता है आपके गाय का, वो बहुत ही ज़्यादा पतला हो जाता है, जिससे कि हमें ये शिकायत मिलती है कि हमारे दूध का जो, दूध में जो है फैट या एसएनएफ की जो दर है वो बहुत कम है और हमारा जो भी कंज्यूमर होगा, जो भी दूध हमसे लेके जाते हैं, वह ये कहते हैं कि दूध बहुत पतला आ रहा है और दूध में कुछ भी मीठापन नहीं है। तो हमारे पशुपालक जो होते हैं, उनके मन में आता है कि आखिर ऐसा हम क्या करें कि जिससे कि हमारा जो दूध की जो गुणवत्ता है वह बनी रहे। तो इसीलिए मैंने ये आज विषय आपके लिए लेकर आया हूँ। जब कभी भी इस तरह की समस्या आए तो आप ये बात ध्यान रखिए कि बरसीम के साथ अगर कोई भी गाय, मैं आपको उदाहरण के तौर पे समझाऊँगा, जैसे कि अगर एक 10 से 15 लीटर वाली गाय जिसको हम बरसीम दे रहे हैं और अगर हम उसका ड्राई मैटर कैलकुलेट करें कि मतलब उसको कितना दाना, चारा, भूसा और बरसीम खिलाना है तो अगर उसका जो आकलन करेंगे तो करीब करीब 40 से 50 केजी जो है आप बरसीम अपने 10 से 15 लीटर वाली गाय को खिला रहे हैं 24 घंटे में। तो उसके साथ साथ ये भी ध्यान रखने वाली बात है, अगर आप 40 से 50 किलो बरसीम खिला रहे हैं तो उसके साथ साथ आपको भूसा भी कम से कम 4 से 5 किलो अपने राशन में जरूर रखना चाहिए। भूसा देने से ये फायदा ये होता है कि जो आ, जो आपको दूध पतला होने की जो समस्या आती है वह आपकी जो है कम हो जाएगी दूध की, और जो फैट और एसएनएफ जो आपको कम मिल रहा है, मतलब दूध में जो गाढ़ापन आपको चाहिए वह भी आपको इस भूसा खिलाने से मिलेगा।
ध्यान देने वाली बात यह है कि जब कभी भी बरसीम आप अपने दुधारू पशु को देते हैं तो ये भी ध्यान रखिए कि मीठा सोडा का प्रयोग बिल्कुल मत करें। अगर आप मीठा सोडा का प्रयोग करेंगे तो उससे भी जो है आपका जो गाय का गोबर होगा वो बहुत पतला आएगा और साथ ही साथ जो दूध का जो होगा वो भी बहुत पतला मिलेगा आपको। और आपको हमेशा ये शिकायत रहेगी कि हमारे जो दुधारू पशु हैं उनका जो दूध है वो पतला आ रहा है। तो मेरे प्यारे पशुपालकों, जो भी निम्न बातें मैंने आपको बताई हैं इसको आप लोग नोट कर लीजिए और आगे से जब कभी भी बरसीम आप अपने पशुओं को खिला रहे हैं तो उनको जिस तरीके से मैंने आपको बताई है यह तरीका जरूर अपनाएं। धन्यवाद।